22 जनवरी को तो हम सब अपनी आंखों से उस प्राण प्रतिष्ठा के सुअवसर को देखेंगे, किंतु रामलला गर्भगृह में विराजमान हो गए और ये विराजना एक ऐतिहासिक घटना, एक अविश्वसनीय घटनाक्रम का घटित होते हुए अपनी आंखों से देखना है, इतिहास को रचते हुए देखना है। कुछ साल पहले तक जो बात कहीं ना कहीं लगता था कि न्यायालयों की फाइलों में दबी हुई एक पुकार, पुरखों की पुकार रह जाएगी, वो पूर्वजों की उस पुकार को इस प्रकार से सत्य के रूप में उद्भासित होते हुए देखना ये चमत्कार है कि ram mandir की प्राण प्रतिष्ठा ये भारतीय जनता पार्टी की बात नहीं है, ये अशेष अशेष भारतीयों के मन की बात है। या यदि अभी भी आप भारत का उत्साह देखने में अनभिज्ञ हैं तो ये आपका दुर्भाग्य, इसके अतिरिक्त मैं कुछ नहीं कह सकती। तो आकांक्षा ने आपकी आंखों में पट्टी बांध रखी और कुछ भी नहीं। यदि आपको अभी भी लगता है कि राम सिर्फ विश्व हिंदू परिषद और भारतीय जनता पार्टी के लिए एक मुद्दा है तो आप बहुत बड़े भ्रम में जी रहे हैं। राम भारत की संस्कृति है, राम भारत का लोक है, भारत की आत्मा है और भारत की आत्मा आज अपने ही मूल स्थान अयोध्या में प्रतिष्ठित होने वाली है। ये कितनी प्रसन्नता की बात है कि 22 जनवरी, ये कितनी प्रसन्नता की बात है कि जिस क्षण की सदियों से प्रतीक्षा थी, हमारे रामलला वास्तव में अब अयोध्या में अपने मंदिर में, अपने भवन में स्थापित हो गए, गर्भगृह में स्थापित हो गए। 22 जनवरी को तो हम सब अपनी आंखों से उस प्राण प्रतिष्ठा के सुअवसर को देखेंगे, किंतु रामलला गर्भगृह में विराजमान हो गए और ये विराजना एक ऐतिहासिक घटना हमारे लिए तो आज प्रकाट्य हो गया भगवान राम का। ये बहुत बहुत युगांतकारी घटना है। ये एक अविश्वसनीय घटनाक्रम का घटित होते हुए अपनी आंखों से देखना है, इतिहास को रचते हुए देखना है। कुछ साल पहले तक जो बात कहीं ना कहीं लगता था कि न्यायालयों की फाइलों में दबी हुई एक पुकार, पुरखों की पुकार रह जाएगी, वो पूर्वजों की उस पुकार को इस प्रकार से सत्य के रूप में उद्भासित होते हुए देखना ये चमत्कार है। और चमत्कार के संग संग भगवान राम के जीवन से सीखा हुआ जो धीरज है, धैर्य है, जो प्रतीक्षा है, जो विनम्रता है, जो सत्य की विजय के लिए प्रार्थना और अपने समय के आने की प्रतीक्षा है, ये राम की ही विजय है। भगवान राम के जीवन से सीखा हुआ धैर्य जो हमारे पूर्वजों ने इतने सालों तक रखा और बहुत बहुत ऐतिहासिक सुंदर दिन है। मुझे लगता है कि राजनीति एक बात है आस्था और भारत की संस्कृति, उसकी प्रतिष्ठा एक बात है। मैं तो यही एक अनुरोध करूंगी कि जितने भी लोग राजनीति कर रहे हैं, मानती हूं कि राजनीति एक माध्यम हो सकता है आपको सत्ता में आने का, आपको वापस सर्वशक्तिमान बनने का, लेकिन ये न भूलें कि राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा ये भारतीय जनता पार्टी की बात नहीं है, ये अशेष अशेष भारतीयों के मन की बात है। और यदि अभी भी आप ये बात नहीं समझ पा रहे हैं, या यदि अभी भी आप भारत का उत्साह देखने में अनभिज्ञ हैं, तो ये आपका दुर्भाग्य, इसके अतिरिक्त मैं कुछ नहीं कह सकती। जो लोग भगवान राम के साढ़े पांच सौ वर्ष के अपने पूर्वजों के संघर्ष के प्रतिफल के रूप में आज इस महान दिन को, आप उसके इतिहास को, आप उसके सत्य को, आप उसके महत्व को यदि नहीं समझ पा रहे, तो सिवाय सिवाय यही कह सकती हूँ कि महत्वाकांक्षा ने आपकी आंखों में पट्टी बांध रखी और कुछ भी नहीं। और ये वही लोग होंगे जिनके पूर्वजों ने संभवतः राम मंदिर के लिए न सिर्फ प्रार्थना की होगी, शायद आंदोलन में शामिल रहे होंगे, क्योंकि ये कोई सौ साल का इतिहास नहीं, ये साढ़े पांच सौ वर्ष का मीर बकी द्वारा भारत की चेतना पर कुठाराघात का प्रतिफल है। न जाने कितनी सदियां, कितने संघर्ष, कितने पूर्वज इसमें मर गए, खप गए प्रतीक्षा में, कुछ लड़कर, कुछ अनाचार के कारण गोली, ये तो गोली चलते हुए तो हम लोगों ने अपनी साक्षात आंखों से देखा है, तो सोचिए जब हम नहीं थे तब कितने इस प्रकार के अमानवीय अत्याचार हुए होंगे राम भक्तों पर। और उसके बाद यदि आप अभी भी समझने की भूल कर रहे हैं कि राम भारत का धर्म है, यदि आपको अभी भी लगता है कि राम सिर्फ विश्व हिंदू परिषद और भारतीय जनता पार्टी के लिए एक मुद्दा है, तो आप बहुत बड़े भ्रम में जी रहे हैं। आंखों की पट्टी खोलिए और अभी भी समय है, ये समझिए कि राम भारत की चेतना है, राम भारत की संस्कृति है, राम भारत का लोक है, भारत की आत्मा है। और भारत की आत्मा आज अपने ही मूल स्थान अयोध्या में प्रतिष्ठित होने वाली है। ये आने वाली पीढ़ी के लिए कितने बड़े आत्मसम्मान, आत्मगौरव की बात है।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं।